आप देख रहे होंगे कि अपोजिशन ने पूरे नौ के नौ इलाकों में अपनी सेकंड लाइन की पूरी लीडरशिप को झोंक रखा है। आप लोग क्या कर रहे हैं आजकल?
देखिए ब्रजेश जी, मैंने पहले भी कई बार आपके यहाँ DEBATE करते हुए ये कहा कि भारतीय जनता पार्टी UTTAR PRADESH की इकाई अपने संगठनात्मक आधार के दम पर और भारतीय जनता पार्टी की सरकार UTTAR PRADESH में जो माननीय Yogi Adityanath जी के नेतृत्व में एनडीए की सरकार चल रही है, सहयोगी दलों के साथ हम काम कर रहे हैं, जो जन कल्याण का काम कर रहे हैं, UTTAR PRADESH के अंदर कानून व्यवस्था, UTTAR PRADESH के विकास, UTTAR PRADESH के किसान, गरीब, मजदूर, नौजवान, गरीब और व्यापारियों की जो भलाई हम कर रहे हैं, उस अपनी सरकार की उपलब्धि और संगठन की ताकत के दम पर हम चुनाव में गए हैं। और मैं विश्वास दिलाता हूं आपको, जिस प्रकार से जनता का समर्थन हमको मिल रहा है, जिस प्रकार से हमारे कार्यकर्ता लगे हैं, नौ की नौ सीटें भारतीय जनता पार्टी जीतने में कामयाब होगी। हम अपने सहयोगी दलों के साथ उस पर काम कर रहे हैं और जनता ने पहले भी हम पर भरोसा जताया। आप निरंतर पिछले चुनावों को देखते आइए तो जनता हमारे साथ है, जनता हमारे काम पर मोहर लगा है। 2022 के चुनाव में आपने देखा माननीय Yogi Adityanath जी के नेतृत्व में बड़े बहुमत के साथ आज तक दोबारा किसी को 250 से ऊपर सीट मिल जाना, UTTAR PRADESH के चुनाव में दोबारा सरकार बनाना, ये किसी ने कल्पना भी नहीं की थी।
हम्म।
लेकिन UTTAR PRADESH की जनता ने माननीय योगी जी के नेतृत्व को स्वीकार किया और विकास के मॉडल को स्वीकार किया और हम आगे बढ़ रहे हैं। रही बात, अभी मैं प्रवक्ता और Akhilesh Yadav की बात को सुन रहा था, Congress प्रवक्ता को और Akhilesh Yadav की बात, अधिकारियों की बात करते। देखिए, जब रोने की बारी आती है, हार का डर सताता है, तो कभी ईवीएम की बात, कभी अधिकारियों की बात, कभी बीएलओ की बात, चेहरा छुपाने के लिए हार के डर से पहले। अभी मैं कल देख रहा था एक चैनल के इंटरव्यू में, वो कह रहे थे कि साहब रामपुर हो जाएगा। अरे भाई, जो अपनी सरकारों में आप करते आए हैं वही आपको लगता है कि हर सरकारों में होता है, ऐसा नहीं है। जनता लोकतंत्र पर भरोसा करती है और भारतीय जनता पार्टी लोकतंत्र की वाहक है, इस नाते जनता भारतीय जनता पार्टी के साथ है।
जी। आप जब प्रारंभिक उद्बोधन दे रहे थे तो आपने एक बात बोली कि अपने दम पर, क्या सहयोगियों के दम को आपको जरूरत नहीं है?
जी नहीं, मैंने नहीं नहीं देखिए ब्रजेश जी, मैंने अपने दम पर, मैं अपने से अलग कभी सहयोगी को मानता ही नहीं हूं। हम अपने साथ एनडीए की बात हमने कहा, हम अपने साथ अनुप्रिया पटेल जी को मानते हैं, हम अपने साथ जयंत चौधरी जी को मानते हैं, हम संजय निषाद जी को मानते हैं, हम ओम प्रकाश राजभर जी को मानते हैं। हम भारतीय जनता पार्टी और सहयोगी दलों का एक एक कार्यकर्ता, हमारे नेता माननीय नरेंद्र मोदी जी और योगी जी के नेतृत्व में डबल इंजन की सरकार चल नहीं, सबकी मदद सब लोग कर रहे हैं ब्रजेश जी, इसमें कोई पंचायत ही नहीं है।
जी। इनकी मदद की जरूरत है आपको?
इसमें कोई पंचायत नहीं, कोई शंका नहीं, कोई सुबह नहीं, कोई बात नहीं। हम तो आगे की बात कर रहे हैं, जिस बात का उल्लेख किया आपने। Samajwadi Party के नेता और Congress के प्रवक्ता का बयान सुना आपने, एक एक कार्यकर्ता। अरे भैया, तुम्हारे पास एक सीट है नहीं विधानसभा बाई इलेक्शन की और एक कार्यकर्ता है आपके पास है नहीं, और आप एक एक कार्यकर्ता की बात करते हो।
हम्म। छह मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है उनके पास, Congress के पास छह मेंबर ऑफ पार्लियामेंट।
आप एक एक कार्यकर्ता की। अब ब्रजेश जी, कभी कभी मैं कहूंगा, कहना नहीं चाहता, छोड़िए, बहुत सारी चीजें हैं, आगे कभी बात होगी तो आगे कभी बात होगी तो मैं कहूंगा जनादेश का सम्मान कौन कर रहा है?
नहीं, जनादेश का सम्मान करिए, जनादेश है।
Congress नहीं कर रही ब्रजेश जी। माननीय मोदी जी को तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री के रूप में जनता ने चुना, एनडीए को बहुमत मिला और Congress पार्टी निन्यानवे सीट भी देश के अंदर नहीं जीत पाई और ऐसे फूल रही थी जैसा लग रहा था कि उसको बहुमत मिल गया।
Thank you sir,
Akhilesh Yadav जी निरंतर हार रहे, उसके बाद उनको लगता है कि जनता उनके साथ है, ते मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे हैं।
thank you sir. अब मैं आपके दोस्त कर्नल साहब को बुलाता हूं। धन्यवाद, बहुत शुक्रिया आपका।
और विरोधी दलों की क्या स्थिति है, गठबंधन की क्या स्थिति है, किससे छुपा हुआ है?
बिल्कुल, अभी सेकंड राउंड में इस पर भी चर्चा करेंगे सर
मध्य प्रदेश में क्या हुआ, राजस्थान में क्या हुआ, दिल्ली में क्या हुआ, हरियाणा में क्या हुआ, जम्मू कश्मीर में क्या हुआ, बंगाल में क्या हुआ, ये सब उदाहरण है विपक्ष के गठबंधन के।
जी। नहीं, विनय राय जी तैयारी के साथ हैं पूरे, आज काफी कुछ उनसे बात करनी है मुझे। धन्यवाद सर। सर अब आगे बढ़ाने दे debate. Thank you.